हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Target Govt Post में। और बात करेंगे यहाँ पर यूपी बीएड प्रवेश परीक्षा 2020 को लेकर के आवश्यक सूचना आप सभी लोगों के लिए क्या है 7 जून की। देखिए आवश्यक सूचना है, पूरा एंड तक वीडियो वॉच करिएगा, ठीक है। और इसमें आपके भले की बात है और साथ ही साथ जो लखनऊ विश्वविद्यालय द्वारा एग्ज़ाम तथा सेंटर को लेकर के नोटिफिकेशन जारी किया गया है, इसके रिगार्डिंग आपको ये वीडियो पूरी एंड तक देखना बहुत ज़रूरी है। तो अभी आपके पास मौका है और ये मौका वाली बात मैंने इसलिए बोली है उन लोगों के लिए जो पहले तो बहुत मेहनत कर रहे थे, लेकिन उन्हें लगा कि ये जो परीक्षा है वो नहीं होगी और डीएलएड के अकॉर्डिंग यानी मेरिट बना करके इसमें भी प्रवेश मिल जाएगा, तो उन लोगों ने स्टडी बिल्कुल बंद कर दी थी। तो मैं कहना चाहूँगा भाई उन लोगों से कि अभी मौका है और ये जून के एंड तक आपकी परीक्षा होनी संभावित है। तो चलिए सेशन को स्टार्ट कर लेते हैं। और अगर लेटेस्ट अपडेट के लिए आप नहीं जुड़े हैं तो नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन दबा करके जुड़ जाएं और बगल में दी गई बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, जिससे कि आने वाले सारे वीडियोस, लेटेस्ट नोटिफिकेशन और ऑथेंटिक जानकारी आपको मिल सके। ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जो नोटिफिकेशन आई है लखनऊ विश्वविद्यालय द्वारा जारी करी गई है एग्जाम तथा सेंटर को लेकर के, तो इस नोटिफिकेशन में क्या है और इसको आपको समझना है, ठीक है। मानते हैं कि आपको यूट्यूब पे और भी नोटिफिकेशंस मिली होंगी, पेपर में आपने पढ़ा होगा, तो इसमें घबराने की कोई बात नहीं है, ठीक है। तो पहले तो चलेंगे नोटिफिकेशन में क्या है, उसके बाद में जो ज़रूरी इंपॉर्टेंट बात है वो आपको देखना है कि सभी को सेंटर चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। किसे चेंज करना है वो बात यहाँ पर आप सभी लोग समझेंगे। देखिए नोटिफिकेशन में साफ-साफ कहा यह गया है कि वर्तमान में कोविड नाइन्टीन की परिस्थितियों की वजह से उसको ध्यान में रखते हुए संयुक्त प्रवेश परीक्षा बीएड 2020 की जो है वो लेट हो गई है। और मैं अपने शब्दों में बता दे रहा हूँ, बाकी आप लोग अगर इसको डाउनलोड करना चाहते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहाँ से जाकर के आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें आपको अवसर ये मिलेगा कि आप अपना जो परीक्षा केंद्र है वो चेंज कर सकते हैं। परीक्षा केंद्र आपने 3 चूज़ किए होंगे जब आपने आवेदन किया होगा, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा, ठीक है, कि किस नंबर पे वो आपका परीक्षा केंद्र था, तो आप चेंज कर सकते हैं। और अगर आपको लगता है कि जो हमने परी-, पहले परीक्षा केंद्र डाले थे वो हमारे लिए अब सूटेबल नहीं है, हमारे जो नियर है, आप अपने गांव पहुंच गए हो, पहले कहीं शहर पे स्टडी कर रहे थे, तैयारी कर रहे थे और उसी बीच पे आपका बीएड का फॉर्म आ गया और आपने फॉर्म डाला और आपने वहीं पास का परीक्षा केंद्र चुन लिया था। अब आप बहुत दूर हैं, गाँव में हैं, वहाँ पर जो नियरेस्ट आपके जो भी जनपद है वहाँ पर अगर परीक्षा केंद्र है तो वो आप वहाँ पर चे-, अ, लॉगिन करके, साफ-साफ दिया गया है, पुनः लॉगिन करके आप सभी केंद्रों को चेंज कर सकते हैं। केवल 3 केंद्र ऐसे हैं जो कि आप चयन कर सकते हैं। तो इसका अवसर आपको कल से मिलेगा, यानी 8 जून से लेकर के आप 14 जून तक की समय पर मध्य रात्रि तक आप इसको चेंज कर सकते हैं। अब बातें उनके लिए हैं जो परीक्षा केंद्र तो चूज़ कर चुके हैं और उन्होंने अपने नियर ही उन्होंने चूज़ किया हुआ था, जो उनके लिए सुटेबल परीक्षा केंद्र थे, तो उन्हें कोई भी चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। जिन्हें लगता है कि हमें अपने परीक्षा केंद्र पुनः फिर से डालने चाहिए लॉगिन करके, जो हमारे पास में हैं, जो हमारे आसपास वाले क्षेत्र हैं, जो हमारे परीक्षा केंद्र हैं आसपास वाले, वो अगर चुनना चाहते हैं तो चुन सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और बाकी समस्या ये होती है उन लोगों के साथ में जो गांव में रह रहे हैं, जिनके पास साधन नहीं है, नेट कैफ़े नहीं है, वहाँ पे कोई भी सुविधा नहीं है, कैसे वो अपडेट करेंगे, ठीक है। तो उनसे कहना ये हम चाहते हैं कि जो उन्होंने परीक्षा केंद्र चूज़ किए हुए थे वो अपने नियर ही किए होंगे। अगर आप नहीं कर पाते हैं, इनकेस आप भूल जाते हैं, कोई भी परेशानी हो जाती है, तो जो आपके अनुसार एड्रेस दिया गया था उसी एड्रेस के अनुसार आपका परीक्षा केंद्र आपको मिल जाएगा, ठीक है। मतलब जो आपने तीन परीक्षा केंद्र चूज़ किए हुए थे, इनमें से अगर आप को कोई भी नहीं मिलता है, आसपास के जो आपका नियरेस्ट है वो कोई भी नहीं आता है जो आपने डाल दिया है, या उनमें से आपको नहीं मिल पा रहे हैं, तो आपको यहाँ पर आपके आवेदन के अनुसार साफ साफ बोला गया है कि आवेदन में दिए गए विकल्पों में से किसी एक शहर का आवंटन किया जाएगा, ठीक है। तो आप समझ गए ना? चलो, तो समझ गए हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा।